तो यह आपका फर्स्ट कोश्चन प्यारी वच्चो बीच में कनेक्शन की कुछ क्या पता क्या दिक्कत आ रही थी सामश्या जौब बाद तो बताईए आपके फर्स्ट वाले कोश्चन का क्या अंसर होगा यहाँ पे एक वर्ड लिखा गया है आर एल आई एस एच एसल तो इससे आपका क्या वर्ड बनेगा और उसी के बिहाफ पे हमें जो है अंसर देना होगा तो बताईए प्यारे बच्चों क्या अंसर होगा पी हूँ लाइक अंजी लाइक जुरूर कर दीजिए लाइक के बिना तो कुछ नहीं है बताईए क्या अंसर होगा फर्स्ट नंबर कोश्चन है प्यारे बच्चों आप सबके सामने फर्स्ट कोश्चन का अंसर बताने की कोशिश करो फर्स्ट कोश्चन का आप सबका क्या अंसर होगा पंकज भाही राम राम अमन्तिवारी गुडिवनिंग डियर रादे रादे पीवू एलेक्टरिक बंडारी रमराम भाई मंजीट आगर रमराम पीवू रोमरोम रामराम रोमरोम शेर भी किया बहुत अच्छे थैंक्यू थैंक्यू डियर आपने सेर गया भई फर्स कॉस्चन पे काफी देर से मैं ठिका हुआ हूँ बार-बार आप सबसे पुछे जा रहा हूँ कि इसका अंसर क्या बनेगा करिए कोशिस फर्स्ट कोश्चन का अंसर देने की कोशिस करो क्या अंसर आपका आने वाला है तब तक और बच्चे भी साथ के साथ जुड़ते रहेंगे याँ पर पिहू गुड़ीवनिंग गुड़ीवनिंग डियर गुड़ीवनिंग किसी का अंसर नहीं आ रहा है भई फर्स्ट का ठीक है अमन्तिवारी का अंसर आ रहा है ए अमन्तिवारी का अंसर आ रहा है ए पंकज बाच्चा का अंसर आ रहा है सीव एक बारी आप सब comment करके बताईए कि यहाँ पे जो भी है यह क्या आपका अंसर बन रहा है परू का आंसर C है नमस्कार परू बस आप यह बताईए नइ भाई यह तो बताओ वर्ड क्या बन रहा है आप सबने अंसर तो दे दिया है सी इसके बाद यह तो बताईए कि इससे क्या एक मीनिंगफूल वर्ड बन रहा है पुनर विवस्तित किया जा रहा है इसे पहले word बताईए word क्या बनेगा सब अंसर लिखे जा रहे हैं बस संजु को सीख सी इसी अंसर किसी का नहीं है प्यारे बच्चु अंसर है इसका भी word किसी नहीं नहीं बताया अब किसी को पता ही नहीं है तो कोई नहीं इसको सस्पेंस रखते अगले question पे पोचते हैं फिर आप word बता देते तो फिर मैं इसे complete soul करवा देता second number question को देखिए इसमें लिखा गया है today is Tuesday before 28 days it was यदि आज मंगलवार है तो 28 दिन के बाद क्या होगा ये आप से पुछा जा रहा है प्यारे बच्चो मैंग बेस्ट जैंद भाई जैंद second number question का answer बताइए प्यारे बच्चो बोला जा रहा है Tuesday है अगर मान लिजे आज Tuesday है तो 28 दिन बाद क्या होगा देखो सिधी सी बाद है अगर मान लिजे आज Tuesday है तो 7 दिन के बाद क्या होगा Tuesday ही होगा 14 दिन के बाद क्या होगा वो भी Tuesday ही होगा 21 दिन के बाद क्या होगा वो भी Tuesday होगा और 28 दिन के बाद क्या होगा प्यारे बच्चो Tuesday ही होगा आप सबका answer क्या होगा मंगलवार answer होगा चंचल वच्च का विल्कुल परसफेक्ट अंसर है प। बढ़िया राजवाब अंसर आया आप सब चरहिंट इरु Tilam आपका question solo होने वाला है संजू question का answer भी D है बहुत अच्छे बहुत अच्छे एकदम perfect answer है आप सब का बताइए अगले वाले question में आपका क्या answer बनेगा second का D हाँ जी second का D ही answer है third का answer देने की कोशिश करोगी third वाले का आपका क्या answer आपकर आएगा answer बहुत लेट आ रहे हैं प्यारे बच्चोगelle आप सब के देखिए क्या गाम कर रहा है यहां पे एन है एन में एक plus करेगा तो क्या हो जाएगा ओ ओ के बाद क्या है P है ओ में एक plus करेगा तो क्या हो जाएगा P, I में 1 प्लस करेगा तो हो जाएगा J और T में 1 प्लस करेगा तो क्या हो जाएगा प्यारे बच्चो U हो जाएगा, आपको सिधा सा इसके अंदर 1 प्लस करना है और वो सामने की तरफ लिखा हुआ मिलेगा D में 1 प्लस करोगे तो हो जाएगा S हो जाएगा इस तरीके से continue चल रहा है तो आप चेक कर सकते हो E F U B S इससे आपके ये option सारे start हो रहे है cable change कहाँ पे है आपका यहाँ पे option B में और option C में तो यहाँ से आप चेक कर लिजे कि E है E में जब आप plus 1 करोगे तो क्या हो जाएगा आपका F हो जाएगा तो इसमें answer क्या होगा प्यारे बच्चों आपका option number C इसमें correct हो जाएगा एकदम सही answer है आपका C answer एकदम correct answer है मैंक बेश्ट का C answer है बहुत अच्छे भाई और बाक्की के answer चर आ रहे हैं धीरे धीरे कि धीरे धीरे से answer आ रहे है मैंक बेश्ट का answer C है फिर बाद में गोरव दहिया जोदी राटी पंकज बाजश्या कपदान सिंग चीनू संजु कोसिक पीउ मिनाक्सी डवास आप सब का answer C है पीउ का answer D है वो गलत हो गया प्यारे बच्चे पीउ आपका answer गलत होगे आपकी सब का answer एकदम सही है correct answer है जो तीर आटी का network problem कर रहा है भाई अपना तो network सही चल रहा होगा मेरी तरफ से तो network okay है यह साथ में मैं दूसरे phone में भी देख रहा हूँ तो बिलकुल okay लग रहा है मुझे अब बताईए फोर्थ नंबर में क्या answer होगा अमन्तिवारी का B answer है गोरवदया का B answer है चंचल का E answer है ठीक है प्यारे बच्चे चेक कर लेते हैं क्या answer आपका होगा देखिए यहाँ पे आपको क्या बताए जा रहा है कि यह दोनो case क्या है 50-50 है तो case क्या है आपका answer टेन है यानि कि N इस्चित case है यानि कि जो testy है testy है और fruit है वो कभी एक साथ आनी सकता है तो first option तो हो गया आपका direct गलत कि जो sorry first नहीं अगर testy और fruit है हाँ जी testy और fruit होगा तो क्या हो जाएगा गलत कि यहाँ testy लिखा है और यह fruit लिखा है वो कभी एक साथ नहीं आ सकते है बाकी यहाँ पे लिखा है fruit है और यह क्या है juice है यह second statement का use कर रहे है प्यारे बच्चों और second statement ऐसे के ऐसे आजाती उसमें कोई change नहीं है क्योंकि sum का answer जो है हम sum में लिख सकते है उसको check करने की हमें आवसकता नहीं यह ना ही हमें 50 handra रखने की जरूरत है ना ही हमें when diagram बनाने की जरूरत है तो fourth का answer क्या हो जाएगा केवल जो है B अनुसर्ण करता है तो option number B एकदम perfect answer है मिनाक्सी डवास आपका गलत हो गया कपदान सिंग का गलत है पंकर्ज बाच्छा का answer गलत हुआ क्या बात हो गई नेट नहीं चल रहा प्यारे बच्चों आपका यहाँ तो सही चल रहा है पीहू का answer गलत हो गया ठीक है जोती राटी का भी answer था ठीक है बच्चे fifth को check करते है फिफ्ट वाले में आपका क्या answer रहेगा तो देखो फिफ्ट वाले में क्या है यहाँ पे teacher 50 marks का है यह teacher 50 marks का है तो case आपका क्या बनेगा case बनेगा एनिस्चित यानि कि uncertain बनेगा कि जहाँ पे student और lecturer लिखा होगा तो गलत हो जाएगा इसमें first option में लिखा है student और lecturer यह नहीं बनेगा यह हो जाएगा आपका गलत क्योंकि any shit case है इस वज़े से अब यह दोनो case क्या है आपके certain case है यानि कि बनेगा ही बनेगा उसके बाद क्या लिख रखा है professional लिखा है और क्या लिखा है student लिखा है तो प्यारे बच्चे professional इस last वाली line में है आपका और student जो है वो आपका first वाली line में लिखा हुआ है जब आप first को और third वाली line को मिलाओगे तो वो हमेशा any shit case बनेगा यह भी आपका क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा दोनो statement क्या है positive हैं तो either or में भी नहीं जाएगा यह दोनों ही गलत है तो आपका क्या आजाएगा answer आजाएगा d कि neither first nor second follow आपका answer क्या होगा कि neither first nor second follow यह आपका answer होगा प्यारे बच्चो तो आप सबका answer क्या होगा answer होगा d answer हमारा क्या होगा प्यारे बच्चो अंसर होगा हमारा डी ओप्शन हमारा एकदम करेक्ट अंसर होगा बिल्कुल सही नेक्ट कोश्चन की और पोस्त है तो सारा सेसेन ऐसे ही चलेगा आपका फटाफट वाला परू का अंसर जो है गलत हो गया है बाकी का सही है राहूल राज जोती राटी सुन्जू कोशिक कप्तान सिंग प्यगू मिनाक्सी डवास इनका अंसर एकदम सही है चीनो भाई सी अंसर आ रहा है कहां गडबड़ कर रहे हो चले अगला कोश्चन आप सब के सामने है चेक करिए इसमें आपका क्या आंसर होगा इस लिखा है ऐसी कंटीनू आगे बढ़ाता जा रहा है कुछ माइनस कर रहा है कुछ प्लस कर रहा है चेक करिए केवल जो फर्स्ट वाला वर्ड है इसी से सारा खेल कर रहे है बताईए प्यारे बच्चो आप सब का क्या आंसर होगा देखे चीनू सिंग का आंसर डी आया था काड़ दिया फिर्म चीनू मैं फोर ओप्शन सोच के बता दिया चलो कोई नहीं भाई चीनू लेकिन ध्यान रखा करो थोड़ा सा गोरव दिया का सी अंसर है गलत अंसर है दोनों के अंसर गलत आए काफी बच्चे घर पर नहीं है ठीक है कोई नहीं तो मेसेज आ हाट हाट गया इसने केवल एक वक्षाया एक तो इसने रसे और एक इसने जी ताएया इसी सी से अंसर आ रहे हैं यह जो आपका है इसी से सब के अंसर आ कि सर दो हटा की तो अंसर दे रखा है, बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर आपका अंसर क्या आएगा, N आएगा, E आएगा, R आएगा, O आएगा, S आएगा, और I आएगा, C अंसर एकदम परफेक्ट है, ठाकूर और चीनू, और राहुल राज, मैं बस यह इंतजार कर रहा हू कोई यहां पर गलत अंसर दे तो अंसर जो है C बिल्कुल परफेक्ट अंसर है 6 का जो C अंसर है वो एकदम सही अंसर है 6 का जो C अंसर होगा वो आपका एकदम सही अंसर होगा प्यारे बच्चो चेक करिए 7th नंबर कुश्चन को 7th में क्या होगा poor connection of internet जी सर दो हटा के C option बनेगा सर आपके net में problem हो रही है मैं थोड़ा लेट हो गई मेरे network में problem हो रही है यहां तो सही दिखा रहा है प्यारे बच्चो मेरा सही है फिर ठीक है प्यू आपका सही है तो एक बारी सब कमेंट करके जरूर बता दो किस किस के में network problem आ रही है network problem कहां कहां आ रही है एक बारी वीडियो को हटा करके दुबारा से चलाने की कोशिश कर लो यहां तो सब बढ़िया चल रहा है प्यारे बच्चो ठीक है 7 का क्या आ रहा है D हाँ सीवानी गूड इवनिंग आप लेट होगे काफी मेला भी ठीक है परू का भी ठीक है जोती राटी मेरा भी ठीक है बिल्कुल सही है चलिए बहुत अच्छे तो सेवन का अंसर क्या रहा है प्यारे बच्चो डी अंसर आ रहा है ठीक है एक बारी चेक कर लेते हैं डी अंसर कैसे है सही है नेट सर फर्स्ट क्लास देखो प्यू बोल रही है कि फर्स्ट क्लास नेट है क्योंकि यह है तो ए का क्या होगा आपका प्लस यानि कि 19 प्लस क्या होगा 6 सी का मतलब क्या है प्यारे बच्चों मल्टिप्लाई है यह क्या है आपका 3 है ए का मीनिंग क्या होगा आपका प्लस होगा फिर बी का मीनिंग आपका क्या रखा हुआ है B का मतलब है minus और minus कितना है 5 सबसे पहले bracket वाले 6 लोंगे इस चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा सबसे पहले bracket वाले 6 लोंगे यहां कितना होगा 10 होगा यह multiply करेंगे 19 और 6 कितना होता है 25 की 10 से multiply करेंगे कितना होगा 250 250 में से 5 जाएगा कितना वज़ेगा 245 इस question का answer हो जाएगा तो option number D जो है वो एकदम आपका सही answer है option number जो D है वो आपका correct answer है दीसे ठीक हो गया आपने ठीक है भाई ठीक है बताइए 8th number question की और पोच गये है 8th number में आपका क्या answer होगा सबका answer सही दा जिसका अगर गलत होता तो मैं जरूर बता देता जोती राठी, गोरव जईया, परू चीनू लली ठाकूर बहुत बढ़िया भाई मेनाक्षी डवास बहुत अच्छे बच्चे पीउ का D answer है संजू कोशिक का D answer है, ढाकूर का D answer है कप्तान सिंग का D answer है बहुत अच्छे बहुत अच्छे ला जवाब answer आ रहे थे आप सबके answer एकदम perfect D answer ही आएगा तो एक बार ही आप question number 8 को check करने की कोशिस करिए कि 8th question में आपका क्या answer होगा 8th question को check करिए पैरे बच्चो 8th question में आप सबका क्या answer होगा बस आप मैनत से बढ़ते रहे मंजी डागर का answer है B ठीक है बच्चे आपका answer B आ रहा है तो एक बार B को ही check कर लेते है कि अगर मान लिजे इस पे B put करते है कि 7 multiply कितना है 13 है फिर बाद में कितना है plus plus 9 है equal to कितना है 100 है तो यहाँ पे 13 सत्य कितना होता है आपका 99 में होता है 99 में plus 9 करेंगे तो कितना हो जाएगा 100 ही हो जाएगा 13 7 जा कितना होता है प्यारे बच्चो 91 होता है B answer एकदम सही है चिनू सिंग आपका फिर से गलत हो गया क्या करने हो भाई चिनू answer B option एकदम सही है B option जो है वही perfect है प्यारे बच्चो B answer एकदम सही है आप सबका B answer जो है वो एकदम सही answer है B ही आपका answer होगा Sir फर्स्ट वाले में Shrill बनेगा क्या Shrill Shrill बिल्कुल सही बताया आपने Shrill ही बनेगा फर्स्ट वाले question के अंदर सबसे last में रखेंगे दुबारा से फिर answer सबका गलत था वो answer जो है सबका गलत था उसमें बन रहा है Shrill बन रहा है बिल्कुल तो सेम बताना था Shrill का जो सेम होता है वो ही होता है Salt क्या लिखा था उसमें Soft लिखा था ऐसा कुछ था ठीक है चीनू सिंग का B answer है ठीक है भाई 9th question को चेक करिए 9th question में आपका क्या answer होगा 8th का B answer सबका एकदम सही answer था 9th में answer आया है आमंतिवारी का A answer आया है ठीक है यहां पर क्या कर रहा है प्यारे बच्चो इसने क्या लिखा है Monster लिखा है M-O-N-S-T-E-R Monster इसने लिखा वही Monster क्या हमें यहां नजर आ रहा है तो M-O-N-S-T-E-R तो यहां कहीं गडबड का रखी है लिखने में यह दो जंगें पर यहां पर कई पर एक जंगें के आएगा आपका S आएगा अगर हम इसको इस तरीके से सोल करते हैं S नहीं आएगा वो बाते उसने सही लिख रखी है इस वाले को क्या कर रहा है फर्स्ट हापको उसने रिवर्स कर दिया उसने लिख दिया है N O M सेकंड हाफ है जो ब्यारे बच्चो उसको reverse लिख दिया है इसने लिख दिया है R E T जो बीच में एक बच गया उसमें plus one कर दिया वो क्या हो गया है T ऐसे ही आप healthy में लिख दिये क्या आएगा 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 L बीच में बैठा हुआ है एक plus कर दो 12 और एक कितना हो जाता है 13 फिर जो last का है उसको reverse कर दिजिए यह आपका answer हो जाएगा और यह answer किसमें है इसमें है एकदम सही answer है यह answer बिलकुल सही है ठाकुर बोल रहे हूँ है यह answer सही है जोती राटी मंजीत आगर कप्तान सिंग परू पिभू गोरो दया संजु को सिग मयंग बिष्ट मिनाक सी डवास shout हाँ वो shout था बिलकुल बिलकुल सही बताया आपने कब आया था फर्स्ट कोस्टिए अचा कब आया था फर्स्ट कोस्टिए चलो last में दुबारा से फिर ले लेंगे बदाइए 10th question में आपका क्या answer होगा after walking 9 km अब 2 turn left and walk 6 km ऐसे मुड़े जा रहा है last में क्या पुछा जा रहा है if he stood west direction toward which direction did he walk the first इसने आपसे ये पुछा है प्यारे बच्चे कि ये शुरुवात में किस दिसा में चलना प्रारम किया था इसने जो ये 9 km चला था ये किस दिसा में चला था उसके बाद क्या मुड़ा है ये left side मुड़ा है left side मुड़ा है कितना मुड़ा है 6 km किलोमेटर की हमें कोई आफशकता नहीं होती है इसके बाद में क्या है कि फिर वो left motor कितना चल रहा है 11 km चल रहा है अब आपको देखो सिधा सा काम करना होता है कि अगर दो left आए या फिर दो right आए सिधा सा काम करना है हमें opposite रख देना है तो west का जो opposite होता है प्यारे बच्चों west का opposite क्या होता है इस्ट होता है तो आपको सबका अंसर क्या आ जाएगा अंसर आ जाएगा पूर्व डी ओप्शन एकदम करेक्ट अंसर है डी ओप्शन ही सबका जल रहा है हांजी हांजी परू बिल्कुल उसमें वही काम किया था 10th का अंसर डी है सबका अंसर एकदम सही है सबका अंसर एकदम सही है 11 कोशन के ओर बढ़ते हैं देखते हैं 11 कोशन में किस-किस बच्चे का पहले अंसर आता है संजु को सिख बिल्कुल सही है यहां पर क्या किया जा रहा है इसने क्या किया है डी है D के बाद क्या है 6 है यानि कि D में 2 प्लस कर देगा तो 6 हो जाएगा H है H में कितना प्लस कर देगा 4 प्लस कर देगा तो 12 हो जाएगा L कितना है 12 12 में 6 जोड़ेगा तो कितना हो जाएगा प्यारे बच्चो 18 हो जाएगा सेम ऐसे ही T है T 20 होता है 20 में कितना जोड़ा है 10 यान कि यहाँ पे कोई ऐसे digit आनी चाहिए जिसमें कितना जोड़ेगा आपका 8 जोड़ेगा वो चीज यहाँ पे विल्कुल confirm हो जानी चाहिए इसके बाद यहाँ पे और क्या क्या है कि 4 नमबर पे क्या आता है D आता है उसके बाद में 8 पे आता है फिर 12 नमबर का और फिर 16 नमबर का और फिर 20 नमबर का यानि कि D कितने पे है 4 पे है H कितना है 8 पे है L कितना है 12 पे है 16 में 8 प्लस होगा तो कितना आ जाएगा 24 आ जाएगा बिल्कुल सही है अंसर आपका C अंसर एकदम करेक्ट है प्यारे बच्चो C अंसर जो है वही आपका करेक्ट होगा C अंसर एकदम सही है सबका अंसर C आया मंजीट आगर सुन्जु कोसिक मिनाक्षी डवास अमन तिवारी परू कप्तान सिंग गोरव दया ठाकूर ललिट सिंग बंडारी जोती राठी मयंक बिस्ट एकदम सही अंसर आया आप सबका बोद बड़ी अला जवाब अंसर आया आप सबका मजा आ गया प्यारे बच्चो चलिए आप थोड़ी डिस्टेदारी बना लेते हैं चिनु सिंग पी ट्वंटी फॉर नहीं भाई चिनु से पी ट्वंटी फॉर नहीं होगा गैप सब में आट का था अगर उस कोश्चन को सोल करते तो उसमें गैप सब में यही होता अगर आप उस कोश्चन को दुबारा से सोल करोगे 11 नंबर जो कोश्चन है N और 22 में अगर जाते हो N और 24 में आप जाते हो तो उसमें हलाकी जो है 6 और 410 का गैप है लेकिन N और 22 में जाते हो तो वहाँ पे आपको गैप अलग नज़रा रहा है चिनु सिंग आपका अंसर एकदम सही है लेकिन मैं बाकी चीजों को define कर रहा था P24 एकदम सही अंसर है चिनु भाई एकदम सही अंसर था आपका बार में कोश्चन में देखिए क्या बोला जा रहा है कि How is O related to M M प्लस N लिखा गया है कि M जो है N का पिता है M is father of N M is father of N and N is mother of O N is mother of O N O की माता है O is sister of Q O is sister of Q यह ऐसा लिखा गया है तो O का M से relation पूचा गया है पहरे बच्चों यहाँ पे O की मा कोन है O की मा लगती है N लगती है और O की मा N है मा के जो पिताजी होंगे वो क्या लगेंगे नाना लगेंगे अगर पुचा जाता कि M का O से क्या relation है तो आपका answer आता नाना का अब पुचा जा रहा है O का M से क्या है तो आप एक language use करते हो दोता दोती वो यहाँ पे answer में कभी मिलेगा नहीं लेकिन आपको तो यहाँ पे आप सब का क्या होगा प्यारे बच्चो कि grand son तो बोल नहीं सकते फिर क्या होगा grand daughter आपका answer आएगा क्योंकि यहाँ पे एक negative point है O के उपर क्या है minus sign है इस वज़े से आप सब का answer क्या होगा डी answer होगा अंजी रहूल भाई एक बारी live पे click करो आप बहुत पिछे चल रहे हो आपका answer पिछले वाले question का answer आ रहा है इस इस नोट फेर सर यह लोग आपके question का answer पहले ही दे देते हैं बाई एक बारी आप skip करिए रहूल बाई एक बारी आप skip करिए आगे तक पहुचिए मेरे ख्याल से आप यह जो दो-तीन बार ऐसे click करते ना screen पे ऐसे click कर दीजिए तो आप आगे तक बढ़ जाओगे 13 question को check करिए इसमें क्या होगा बिलकुल live पे जागर के click कर दो बताइए प्यारे बच्चों इसमें क्या answer होगा आपका क्या बोला गया है कि एक class में total number of student कितने हैं 60 student हैं 60 student हैं अब boy is rank 30 from top वो 30 नंबर पे है top से कितने पे है प्यारे बच्चों top से है वो 30 नंबर पे top से है when 10 boys joined यानि कि 10 boys और join कर लेते हैं 10 बच्चे और जुड़ जुड़ जाते हैं his rank was drop by one drop by one यानि कि एक rank उसकी क्या है कम हो जाती है प्यारे बच्चों एक rank क्या है उसकी drop हो जाती है अब आपके mind में दो rank चल रही है और एक rank क्या चल रही है 31 आपकी चल रही है अगर वो top से 30 पे है अगर drop करेगा तो वो 31 पहुचेगा या फिर 29 पहुचेगा ये आपको confirm करना होगा what is his new rank from the last अब आप से क्या पुचा जा रहा है प्यारे बच्चों की last से यानि की आकरी से फिर उसका सान क्या होगा वो आपको पता करना है ये क्या आगया बिल्गुल सही है ठीक है कोई ना बढ़डे ते तेरा भी आज आज है अच्छा बढ़डे भी सकर रहे है अम अंतिवारी का अंसर आ रहा है 13 का ए बढ़े ध्यान से अंसर देना पड़ेगा बहुत ध्यान से अंसर देना पड़ेगा मैं तो बार-बार आपसे यही बोले जा रहा हूँ आपको इस सीज का ध्यान रखना पड़ेगा जिसका भी ए अंसर आ रहा है प्यारे बच्चो बहुत बड़ी गडबड़ कर रहे हो आप सब आप एक बात को समझना अगर आपकी रैंक फर्स्ट है आपकी रैंक क्या है आपकी फर्स्ट रैंक है और आप से क्या बोला जा रहा है कि और बच्चे भी जुड़ गए है लेकिन आप one rank जो है drop कर गए हो आप one rank जो है drop कर गए हो उसका sun एक कम हो गया है आपका एक sun कम हो गया है पैरे बच्चो इस चीज़ का ध्यान रखो तो आप 29 से soul करोगे या फिर 31 से soul करोगे देखो समझना बातों को बड़े ध्यान से किया क्या बोला गया है when 10 boys are added कि total कितने बच्चे थे 60 बच्चे थे 60 में अगर मैं 10 जोड़ देता हूं तो कितना आ रहा है आपका 70 आ रहा है अब आप सबने क्या किया है आप सबने लिया है 29 जब आप 70 में से 29 घटा देते हो और फिर आपक बोटम का मुझे पता करना है तो मैं क्या करूँगा टोटल में से जो एक साइड आपको टोप गिवन है वो माइनस करूँगा और एक इसके अंदर क्या कर दूँगा प्यारे बच्चो प्लस कर दूँगा इतना सा काम हम यहां पे करेंगे उसके बाद जोदा सोरी सर 40 होगा आमन तिवारी बिल्कुल सही बोल रहे हो भाई तो देखो चेक करते हैं कि यहां पे कितना है 70 है जब 70 में से आप कितना घटाओगे 39 घटाओगे तो आप सब के सामने क्या नजर आ रहा होगा आपको 41 नजर आएगा कि 70 माइनस 21 करोगे और फिर उसमे प्लस वन कर दोगे तो आपका कितना बनेगा 42 बनेगा लेकिन यह आपका अंसर गलत है प्यारे बच्चों इस सीज को ही मैं आपको बार बार समझा रहा हूं कि जिनका भी अंसर यह है वो तो गलत हो गया है अब तो आप ठीक नहीं कर सकते अंसर आएगा आपका 4040 अंसर क्य नाए ले लेतें वो एकदम घलत है बाई उसका रैंक ड्रोप निए रांक बढ़ गया है बढ़ अग्लश बैप कर गया टो ड्रोप कर गया तो इसका मतलब यह नहीं उसका selection हो गया वो कितने पर पोज़ गया बैरे बच्चों वो 31 पर पोज़ गया है अब आप माइनस करें करिए कि 70 माइनस 31 प्लस आप क्या करेंगे वन करेंगे तो इसको घटाएंगे कितना होगा 39 होगा ना सोरी 39 होगा है ठीक है 39 होगा फर्टीनाइन में एक और प्लस कर दोगे तो आपका कितना अंसर आ जाएगा 4040 बी अंसर एक्ड़म सही होगा कप्तान सिंग ने भी गलत कर दिया था काफी बच्चों ने क्या सब ने ही गलत कर रखादा ये तो किसी का अंसर सही नहीं था किसी का अंसर सही नहीं था 13 question तो भई सबका ही गलत था क्योंकि सब A answer दिये जा रहे थे सबका answer A ही आ रहा था उसके बाद में तो 40 फिर सबका ही आ गया लेकिन थोड़ा misleading हो गया बिल्कुल आसोक दलाल B answer बहुत अच्छे भई बहुत बढ़िया अगे वाला question सोल कर ये इसमें क्या बोला गया है कि at the rate का मतलब क्या है आपका 2 है at the rate का मतलब क्या है 2 है percentage का मतलब है आपका 3 उसके बाद में क्या है has है has का मतलब कितना है 156 है फिर divided by है और dollar का मीनिंग क्या है प्यारे बच्चो आपका 6 है तो इसको पूरे को एक बार इडिवाइड करके देखे क्या ये complete divide हो रहा है तो ये complete divide हो रहा होगा कि आप complete divide करोगे तो 6 दुनी 12 होता है और 6 चिक कितना होता है 36 होता है ठीक है तो ये कितने पे जाएगा 26 पे जाएगा और 26 की multiply किस से करनी है तीन से करनी है अगर 25 की 3 से multiply करनी है तो 75 हो जाएगा और 75 में 3 और जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 78 ठीक है अब 78 में आप 2 और जोड़ दोग रहा है कि सबसे पहले तो यहां पर फिर क्या होगा आपका मल्टिप्लाई का उप्शन होगा तो यह आपका अंसर सब का 70 अंसर आ रहा है 7070 अंसर आ रहा है उप्शन नंबर ए सब का अंसर है एकदम सही है अमन्तिवारी मंजीत डागर मिनाक्षी डवास गोरवदया कप्तान सिंग परू पीवू अशुक दलाल आप संग का अंसर जो है एकदम सही है बहुत बड़ी अंसर आया पैरे बच्चों अंसर तो 8080 आना चाहिए कैसे कहा है 15 नंबर पर पोचते हैं 15 का अंसर क्या आएगा वो बताओ आप सर एक बार दुबारा बता दो चिनू मंजी डागर 3 इंटू 26 प्लस 2 माइनस 10 सर पूरा सोल करना तो कही ना कहीं हमने गलत लिख दिया गया देखो इस वाले में जो है ठेक है देखो यहाँ पे क्या लिखाओ है बीच में साइन क्या है साइन है पर आपका साइन क्या है दिवाइड का साइन है माइनस का और अब यैड का मतलब मतलब है आपका संदी सफरेट का मतलब कंशे चुए परसंटेश का मतलब क्या है तो हमने एक डिषित पहले वाला ले लिया था वो गलतीकर रख datas उसके बाद में है और हैस का मतलब क्या है आपका 156 ठीक है उसके बाद में क्या लिखा हुआ है डोलर और डोलर का मीनिंग क्या है यापे डोलर का मीनिंग है 6 डोलर का मीनिंग क्या है आपका डोलर का मीनिंग है 6 और कोपी राइट का मतलब क्या है 10 है यह कोपी राइट हम इतना सा सोल कर रहे थे तो आंसर तो फिर 80 आना था तो मैं वह सोच रहा था बार बार यह 10 का यूज करना जरूरी था अब इसको सोल कर लेंगे कि यहां पर जब आप सोल करोगे तो यह कितना आएगा 78 आएगा क्योंकि कितना होता है 156 भाग में 6 रहेगा तो 6 दूनी 12 रहेग या फिर आप ऐसे भी कर सकते थे कि 6 यह कितना होगा 18 तीन दूनी कितना हो जाएगा 6 कितना है आपका 78 तो इतने का सोलुशन तो क्या है आपका 78 है फिर 2 प्लस है माइनस कितना है 10 है तो यह कितना होगा 80 होगा 80 माइनस 10 कितना हो जाएगा 70 हो जाएगा अब अंसर एकदम प 20 प्लस है उसके बाद कितना प्लस है 40, 10, 50 आपका प्लस है अब कितना प्लस हो जाएगा प्यारे बच्चो 60 प्लस हो जाएगा यानि कि 211 में आप 4 जोड़ दोगे आपका अंसर हो जाएगा 211 एगदम परफेक्ट आंसर है दी आंसर एकदम सही था सबका आंसर दी आंसर सही था इससे पहले मैंनकभेशन आंसर दे दिया था वीडियो को वहीं रोक दिया था कि सर रोकना पड़ेगा यहांपे वीडियो को बताईए भई इस अगले वाले कोश्चन का आपका क्या आंसर होगा डारेक्शन एंड इस्टेंस का आंसर है इसमें बोला गया है एक लड़की अपने घर से चलना शुरू करती है और दक्षिन की और तीन किलोमेटर चलती है ठीक है यहां से उसने चलना प्रारम किया और कहा जा रही है पैरे वच्चों वो तीन किलोमेटर जा रही है घर से चलना शुरू किया यानि कि ये है उसका घर लास्ट में पूछा क्या गया है उससे उसे अपने घर पहुचने के लिए किस दिसा में चलना होगा ठीक है तो अपोजिट कर देंगे बाद सिधा साय सिंपल हो जाएगा तीन किलोमेटर चलती है उसके बाद में वो दाए मुड़ती है और चार किलोमेटर चलती है ठीक है फिर वो right side मुड़े की तो right side मुड़ने के बाद वो 4 km चल रही है फिर वह दाएं मुड़ती है और 5 km रती है 5 का मतलब क्या है तीन से उपर जाएगा विकित 3 तो यहां तक हो जाता है complete जाएगा तो कितना हो गया 5 पांच किलोमेटर चलने के बाद फिर वह है दाएं मुड़ती है और चार किलोमेटर चलती है चार का कितना है पैरे बच्चो बिलकुल ये वाला जो चार है और उपर भी चार एकदम से मोना चीए उसे अपने घर पहुचने के लिए किस दिशा में चलना पड़ेगा तो घर जो है वो किस दिशा में पैरे बच्चो घर है एकदम नीचे यानि कि साउथ डारेक्शन में उसका घर है घर कहां पे है उसका दक्षिन दिशा में उसका अंसर है एकदम सही है बी अंसर सही है कप्तान सिंग गलत हो गया है इस अंसर गलत है इंगलीस में कुछ अलग से लिखा है क्या पहरे बच्चो अकली स्टैंडिंग स्टार्ट प्रोम हर हाउस एंड वोग 3 किलो मेटर तो वाड साउथ एंड वोग 4 किलो मेटर तो आड राइट सी दें टर्न राइट 5 किलो मेटर तेक अनएधर राइट और वोग 4 किलो मेटर इन व विस डारेक्शन जिसका भी अंसर बी के अलावा आया है तो इमान्दारी से उसका अंसर है गलत इसने भी इस लिखा दा वो गलत है पीगु का रोंग हो गया है गुरोध या आपका भी गलत हो गया भाई उसके बाद में पीखु का अंसर गलत है रहुल राज ने अंसर काट दिया कप्टान सिंग ने अंसर गलत है डाइग्राम बनाने में आपने गलती कर दी प्यारे बच्चो आपको घुमना तो दो राइट अपने घुमा दिया उसे ल लिखा गया है, F A M O U S, तो F तो यहीं की यहीं लिखा हुआ है, M यह वाला लिख दिया गया है, A यहाँ पे लिखा गया है, उसके बाद में U यहाँ पे लिखा गया, O यहाँ पे लिखा गया, और S ऐसे कैसे, यानि कि L जो है वो तो सेम रहेगा, D जो है वो भी सेम रहेगा, E यहाँ पे आएगा G यहाँ पे आएगा यानि कि G आएगा फिर E आएगा E last में जाएगा N आएगा फिर N आएगा और क्या होगा E यानि कि L G E N E D यह आपका अंसर बनेगा L G E N E D Option number B जो है एकदम सही Option number B ही आपका सही अंसर है कप्तान सिंग अब भी फिर गलती कर दी भाई आपने B आंसर होगा कप्तान सिंग का गलत होगया बाकी का सही है असोग दलाल पिछले वाले का सही है ठाकूर बिल्कूल सही है भाई जोती राटी पहले आंसर आया भाई B बहुत अच्छे सही अंसर एकदम कोश्चन नमबर 18 को चेक करिए पैरे बच्चो 18 का क्या अंसर होगा पिउ का अंसर सही था टाकूर का अंसर सही है असोग दलाल का अंसर सही है जोती राटी अमित कुमार असोग दलाल फिर बाद में राहूल राज मैंक बेश्ट कप्तान सिंग गोरव दहिया मिनाक्षी डवास मंजी डागर एकदम सही अंसर दे पैरे बच्चो आप सबके परो का अंसर भी है वो भी एकदम करेक्ट है बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है लाजवाब अंसर आया आप सबके शिवानी का अंसर भी है बहुत अच्छे बढ़िया बस आप ऐसे ही मैनत करते रहे हर सेटर्ड़े संडे को आपका प्रेक्टिस सेड चलता है अब भी फिलाल अपने यहाँ पे चल रहा है नोन वर्बल की सीरीज चल रही है एक सप्ता हो गया है मंडे को साइब स्टार्ट किया था या तुजडे को हमने नोन वर्बल का पर्ट स्टार्ट किया था और अब भी भी बहुत सारा बाकी है नोन वर्बल के कम से कम यहाँ पे 500 प्लस कोश्चन आपके सोल हो रहे हैं सो से उपर पूझ चुके हैं सो से प्लस मेरे ख्याल में 130 के ासपास पूझ रहे हैं 130 से प्लस कोश्चन हम कर चुके 200 प्रग जाए निशू 2 बार अनसर क्यों दिवे है असोक दलाल का अनसर क्या है तीन बार गोरो दःया का अनसर क्या है D अनसर है अमन्तिवारी का भी D answer है जिसका भी D answer आ रहे बस वही चेक करना है गोरोव दया का D answer है अमन्तिवारी का D answer है बाकी भाई बाकी कोई student देखो क्या बोला गया है कि जो भी Ode संख्या होगी जो भी विशम संख्या होगी में दो की व्रद्धी की जाए यानि कि increase किया जाए कितना increase किया जाए दो जोड़ा जाए तो भाई जो ओड संख्या होती है प्यारे वच्चो ओड संख्या क्या होती है तीन होआ जैसे की एक होआ इस तरीके की बाते हैं या पांच है तो पांच का मतलब क्या हो जाएगा साथ तीन का मतलब क्या हो जाएगा पांच एक का मतलब क्या हो जाएगा आपका तीन साथ और दो हो जाएगा नो पांच और दो साथ हो जाएगा एक और दो कितना हो जाएगा आपका तीन तीन और दो कितना हो जाएगा पांच हो जाएगा और क्या लिखा गया है even number decrease by 2 जो even number होगा प्यारे बच्चो यानि कि जो समसंख्या होगी उसके अंदर 2 की कमी कर दी जाएगी 2 की क्या है कमी कर दी जाएगी तो 2 में से 2 गया 0 इस में से 4 में से 2 गया तो 2 6 में से 2 गया तो 4 उसके बाद में यहां 2 बचेगा ये 6 बचेगा फिर यहाँ 0 बचेगा अब क्या बोला गया है और इसके बाद नए करम के अनुसार अवरोही करम में रखा जाए अवरोही को बोला जाता है यानि की घटते करम में लिख दिया जाए तो फिर आपसे पूचा जा रहा है कि लेफ्ट साइड से बाएं और से पांचवे स्थान पर क्या होगा तो सबसे पहले क्या आएगा आपका संख्या में सबसे पहले क्या आएगा नाइन आएगा तिक है कि नाइन आपका आगया नो के बाद में क्या आएगा प्यारे बच्चो साथ आएगा नो के बाद क्या आएगा ये साथ दुबारा से फिर सेवन लिखा है दुबारा से फिर आ है आपकी 6 है साथ से कम संख्या क्या है आपकी 6 है उसके बाद क्या है पैरे बच्चो 5 है उसके बाद क्या आएगा आपका 5 आएगा और आपको पांचवें संख्या पूछी गई है एक दो तीन चार और पांच तो पांचवे नमबर पे क्या रहा है आपका फाइफ आ रहा है उप्षिन नमबर बी जो है वो सही होगा डी अंसर जिसका भी है गलत अंसर है डी अंसर जो है प्यारे बच्चों आपका गलत अंसर है मैं आपसे बार-बार बताने कि यहां कोशिस कर रहा हूं कि अवरो ही करम में लिखना है decreasing order में लिखना है बढ़ते करम में नहीं लिखना है ऐसा नहीं लिखना था आपको यहीं लिखना है ऐसा नहीं लिखना है कि बढ़ते करम में 0 एक बारी आ रहा है दुबारा फिर जीरो आ रहा है इस तरीके से फिर क्या आएगा आपका दो आएगा यहाँ पे दो लिखा गया है यह दो लिखा गया है दो यहाँ लिखा गया है दो यहाँ लिखा गया उसके बाद क्या लिख रहा है तीन और तीन लिख रहा है तो तीन और तीन लिख रहा है फिर बाद में क्या आएगा चाहर है ऐसा काम करना ही नहीं है प्यारे बच्चो D अंसर किसी आलत में आई नहीं सकता D अंसर बहुत बच्चो का है B अंसर ही होगा प्यारे बच्चो उसका D answer तो किसी आलत में नहीं है D answer तो आएगा ही नहीं तो बताइए अगले वाले question में क्या answer होगा 19th question एकदम हटके जोती बोल रहे हैं कि निशू answer डिलिट ना करें अच्छा पीव बोल रही है सर मैं गलत नहीं हूँ B को मैंने D लिख दिया बड़ा अफसोस हुआ सुनके B और D में आपको फरक पता नहीं चल रहा गलती हो जाएगी बच्चे ऐसली गड़बड नहीं कर रही है exam में तो बिल्कुल नहीं करनी साथ में ट्रिक बताईए इसमें क्या ट्रिक अपलाई हो रही है 216 का 81 लिखा गया है तो 104 का क्या लिखा जाएगा 216 भी एक क्यूब है और 81 भी एपका क्या है क्यूब है नौनी में क्या सी होता है और 6 का क्यूब होता है 216 लेकिन 216 भी किसी का और कुछ भी होता है उस चीज का भी आपको ध्यान रखना है ठीक है option number C ठाकूर भाई बिल्कुल सही है ट्रिक बताईए क्या ट्रिक अपलाई हो रही है राहूल राज C अंसर है ट्रिक बताईए क्या ट्रिक अपलाई हो रही है ठाकूर भाई का सही अंसर सही धार विरोन ने काट दिया गलत हो गया वो शिवानी का अंसर गलत हो गया 19-way का अंसर जो है वो C है एकदम सही अंसर है बस बदाईए यहां पर ट्रिक क्या अप्लाई हो रही है 19 में का 25 पीवू बिल्कुल सही है ट्रिक बदाईए क्या ट्रिक अप्लाई हो रही है कोई नहीं सर एक ही गलत किया है ठीक है सिवानी वैसे भी लेट आया आप बिल्कुल सही है राहूल राज भाई ट्रिक एकदम perfect है कि 2, 1 और 6 को जब हम जोड़ेंगे 6, 7, 8 और 1 कितना होगा 9 होगा 8 और 1 को जोड़ोगे तो कितना होगा 9 होगा फिर 1 प्लस 0 प्लस 4 काफी बच्चे answer दो दे रहे हैं लेकिन सबको नहीं पता है कि इसका perfect solution क्या होगा सबको नहीं पता है कि इसका perfect solution क्या होगा यहां पे कितना है इसका solution कितना आ रहा है 5 है और फिर यहां पे 5 अगर जोड़ने लग जाए तो 5 कहीं दिखाई नहीं दे रहा है आपका कि इसको जोड़ेंगे तो 11 है ये 9 है इस तरीके से तो दूसरी ट्रिक फिर लगेगी वो क्या लगेगी जो मैंने यह टोटल 9 किया था तो इस 9 में क्या कर दो 9 multiply 9 कर दो अब आपका answer क्या हो जाएगा 81 हो जाएगा यानि कि second वाले को वो plus नहीं कर रहा है सेगेंड वाले को प्लस नहीं कर रहा है 99 कितना होगा 81 होगा तो 55 कितना होता है 25 होता है answer क्या हो जाएगा 25 हो जाएगा इमानदारी सेख एकाद बच्चे को पता था या फिर एकाद को नहीं पता था बाकी सबको पता था ऐसा मैं बोल सकता हूं पर्शांत मिस्रा गुड इवनिंग भाई बहुत दिनों बाद आये पर्शांत भाई अमन्तिवारी सबका answer एकदम सही है सबका answer एकदम सही है perfect answer है लास्ट फाइनल बीस्वा question है आ गया है आपका प्यारे बच्चो बीस्वा question को आप try करिए फिर देखते हैं कोन यहां पे अच्छा score करके आया है फिर आप सबको इमानदारी से अंसर बताना है कि इमानदारी से ही आपका score आना चाहिए काफी question तो ऐसे थे जो सबके ठीक नहीं थे तो बीस है बीस में से 18-19 तो किसी के बनते ही नहीं है 19 तो किसी के नहीं बनते वच्चे कहीं आप 18-19 नंबर लिखने लग जाओ फिर आपने जो message delete कर रहे हैं करक के हैं वो भी matter करेगा कि पहले आंसर कुछ दिया था बाद में कुछ दे दिया 19 में का answer चेक करिए बोला जा रहा है कि O का cousin जो है M होना चाहिए कॉनसे वाला option आपका बनता है मेरे बनेंगे जोती राटी बता रहे हैं कि मेरे बनेंगे आपके तो बनते हैं जोती राटी बिल्कुल फर्स्ट कॉश्चन का answer किसी का सही नहीं था सब किस पर लगा रहे थे वो कौन सा option था साइद B या सी था विश्पर था उस पर सब टिक लगा रहे थे वो एकदम गलत था उसके बाद में एक दो कॉश्चन और थे जो सब गलत लगा रहे थे एक तो वो ranking वाला कॉश्चन था जो ranking का था ना 21 और 31 बच्चों ने 21 से सोल कर रहा था एक या दो बच्चों का अंसर सही था साइद बाक्की का गलत था तो बीश्वें से दो कोश्चन तो आपके ये गलत है चाले बीश्वें का अंसर जोती राठी जह करलियो हो गैसे दो कॉश्चन तो ek ळलत जोती राठी असर आ रहा है बीश्वें काटी अंसर है् वेल्ट न्हीं प्रश्यन गलत है बच्चे जोति दीदी का पूरा सही एं अम अंतिवारी ब prett का सारे सही है बताव तिरंगा फेरा दिया सईद नहीं करना भाई ने शावाशी दे रहे हैं वो आपको राहुल राज बीसवें का भी है ठीक है राहुल राज का भी अंसर है सर मेरे तो 12 या 13 ठीक है कोई नहीं चिनू भाई जहां तक भी आप पोचे हो भी बहुत अच्छी बात है वरना यह 20 कोशन ऐसे हैं काफी बच्चे तो यह हैं जिनके 8-9 कोशन ठीक होते हैं केवल बीसवें का भी है जोती कैसे जोती राटी अब तक अंसर नहीं आ रहा है बीसवें का जोती राटी बीसवें का अंसर नहीं आ रहा है चलिए बताते हैं आपका अंसर क्या होगा उप्षे नंबर ए को सोल करते हैं क्या लिखा जा रहा है कि O-N है माइनस का अर्थ क्या है O-N की पुत्री है ठीक है भाई उसके बाद में N-M का मतलब क्या है N-M की अंटी है यह जो N है वो अंटी है किसकी अंटी है M की अंटी है तो पूचा क्या जा रहा था O-M का कजन होना चीए O-M का कजन ही है क्योंकि उसकी पीडी में बैठा हुआ है क्योंकि उसकी पीडी में बैठा हुआ है यहां पे रिलेशन तो क्या है मा का रिलेशन है और यहां पे रिलेशन क्या है यहां पे आंट का रिलेशन है तो यह दोनों क्या होंगे आपस में कजन ही होंगे आंट कोई भी हो सकती है या तो क्या होंगी चाची होंगी या फिर क आउंगी बुआ होंगी ठीक है तो यही बनेंगी आंट का मतलब यही होता है उसके बाद में क्या हो सकता है मामी भी हो सकती है तो अपने से उपर वाली पीडी में प्यारे बच्चों यही होंगे चाची बुआ मामी जो भी होंगे और जो भी चाची का लड़का होगा है या भी यहां पर है टीक है इस तरीके से पूचा जा रहे तो वह अपस में क्या आँगे कजन होंगे और ये अंसर भी गलत था क्यों में इसलिए लेट हो गई वहलेट हो फि gagत गतान भाई गलत था राई राई राजछ गलत था अब बताओ राई ये पर से फिर परसो कलेंडर भी आ रहा है आप सबको वो कलेंडर तो समझ आता नहीं है कि का कलेंडर आ गया है DSS DSS भी का कलेंडर आ चुका है है ना यह तो अपने को समझ नहीं आता है लेकिन यह समझ आता है कि फरवरी का कलेंडर आ चुका है समझने वाले इस कि पांते प'! सार तरंगा नाम में तिरंगा ये लगा है तो बताईए आप स्कोर कार्ड बताईएay क्या स्कॉर बन रहा है टागुर बंदारी साधी में हूं बहुत अच्छे हैं टागुर वाइदेगों साधी में वो करके भी पढ़ रहे हैं बताइए इससे बैतर क्या चुनों चाहिए कि सर यहां तो जिनाचे जा रहे ना कि डांस पर पूरे कपड़े उपड़े खराब करके और फिर हम यह आंसर भी दे रहे हैं तो देखते हैं किसका क्या स्कोर रहा आज कौन जीता कौन हारा मेरे 18 होंगे जो 38 के हैं 18 जो 38 के कितने हैं 18 है यह था आपका पहला कुश्चन यह था आपका फर्स्ट कॉश्चन जो 38 फर्स्ट का भी ना दिया था ठीक है फर्स्ट का कॉश्चन यह मिनाक्षी डबाद 16 में से 20 बहुत अच्छे बहुत बढ़िया इमानदारी के स्कोर हैं सारे के सारे 20 में से 16 तेक है उसके बाद में कौन है मिनाक्षी के अंसर कितने सही है 16 परू के है कि परू का भी अच्छा स्कोर है क्योकि 17 कोश्चन सही है उनके 19 में से तो अच्छा स्कोर है बच्चे जो 38 हैbreak ठीक है चिनु सर चैसल की प्रिपेशन करनी है तो उसके लिए क्वेशन बता दो छेसल का संडे को प्रेक्टिश रहेगा भैं प्रेक्टिस हैं यह संडे को सटेक वाला चलता है संडे को आपका CHSL कल आप तयारी करके आना CHSL बिल्कुल रहेगा एक वीडियो भाई बहुत जल्दी बना रहा हूं मैं बहुत जल्द बनाऊंगा कि CHSL में आपको क्या-क्या पढ़ना है कौन-कौन से टोपिक पढ़ने प्रिवेस एर पूरा छान भीन करके फिर आपको बताया जाएगा सिवानी के पाचें से चार सही है संजू कोशिक के सोला है संजू आपके भी कितने प्यारे बच्चे आपके सोला सही है कप्तान सिंग के सत्रा में से बारा नंबर बहुत अच्छे भई प्रेक्टिस आपकी ठीक ठाक चल रही है मैं यह नहीं कहूंगा कि आपकी बढ़िया प्रेक्टिस चल रही है प्यारे बच्चो आप सब की ठीक ठाक चल रही है हांजी संजू को सिक्क मुझे याद है मुझे याद है इस एक्जाम के बारे में ICAR के बारे में पता है बस थोड़ा time नहीं मिल पा रहा है कि कुछ स्थितिया ऐसी हो जाती ही time नहीं मिल पाता है क्योंकि फिर coaching पे जाना और 2 वजे coaching से निकलना और 4 वजे घर पोचना और फिर आपके लिए सारे question त्यार करना है तो थोड़ा time नहीं मिल पाता है लेकिन मैं पूरा कोशिस कर रहा हूँ कि शाम की class भी miss नहीं होनी चीए और offline classes भी एकदम बैतर चलनी चीए सारी चीज़े एकदम बहुत जल्दी से लेकर के आऊँगा सर जी ESIC का भी और बताना ठीक है परू बिल्कुल बताएंगे बच्चे सर्च करना पड़ेगा ESIC सर्च करना पड़ेगा पूरा सर्च करके मैं आपको जरूर बताऊंगा तो ठीक है प्यारे बच्चों कल मिलते हैं correct 7 बज़े अच्चे से तयारी करके आना हिंटे आपके लिए यही है कि coding decoding है series है थोड़ा अच्चे से करके आना क्योंकि SSC की series बहुत अच्छी होती है shout होवेगा इसका हंजी answer shout होगा यह जो B answer है यह एकदम सही है तो आप चेक कर लेना SHRILL SHRILL का जो meaning है यहाँ पर बोला गया है कि option must similar similar का मतलब क्या है synonym अगर आप चेक करोगे SHRILL का जो synonym होता है synonym एंटोनियम जो होता है SHRILL का आप synonym चेक करोगे तो आपको shout नजर आएगा बिल्कुल सही answer था ठीक है प्यारे बच्चों अब हम मिलते हैं कल की class में बस आप ऐसे ही पढ़ते रो मैनत करते रो कहीं पर कोई समझ्या आती है तो आप पूछते रो किसी question में doubt आए तो आप सब के पास मेरा number है आप अपने doubt भेजिए मैं आपको solution करके जरूर बेज दूँगा reasoning हो math हो कोई भी subject हो आपको मिल जाएंगे reasoning का पहले बेज दूँगा भाई math के लिए फिर teacher से पूछना पड़ता है जो मुझे आते तो वो तुम्हें बता देता हूं कहीना कहीं से आपके solution जरूर मिल जाते हैं आपको problem नहीं होने देंगे किसी भी subject में सबके बढ़िया हैं बहुत बिल्कुल परफेक्ट है ठीक है प्यारे बच्चों मिलते हैं अब हम कल की ग्लास में तब तक के लिए नमस्कार गुड़ नाइट स्वेट ड्रेम विदाउट चोकलेट है